Rohit Sharma और Virat kohli से ज्यादा महंगा है Gautam Gambhir। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रही है, Rohit Sharma और Virat kohli से ज्यादा महंगा है Gautam Gambhir। क्या पहली बार में आप ये सुनकर यकीन करेंगे? लेकिन आप यकीन करें या ना करें, ये बात बिल्कुल सही है। फिलहाल सांस यही है कि Gautam Gambhir को पाने के लिए बीसीसीआई ने अपना खजाना खोल दिया। Gautam Gambhir फिलहाल बीसीसीआई के लिए Virat kohli और Rohit Sharma से ज्यादा महंगा है। जसप्रीत बुमराह और ravindrajadeja से भी महंगा है Gautam Gambhir। ये जो प्रीमियम खिलाड़ी है, इनसे कई ज्यादा कीमती और महंगे है Gautam Gambhir। अगर आप Gautam Gambhir की सैलरी के बारे में जानेंगे तो आपका दिमाग चकरा जाएगा। खैर सैलरी तो छोड़िए, उनका 16 दिन का जो खर्चा है श्रीलंका में, वो अगर आप जानेंगे तो चौंक जाएंगे। आप सब तो ये जानते हैं कि इंडियन क्रिकेट बोर्ड बहुत पैसे वाला है। बीसीसीआई वो बोर्ड है जो खिलाड़ियों को बहुत सारा रुपया देती है। भारतीय क्रिकेट टीम में Virat kohli, Rohit Sharma, ravindrajadeja और जसप्रीत बुमराह को सबसे ज्यादा रुपया मिलती है। इन चारों खिलाड़ियों को जितना रुपया मिलता है, इन रुपयों से कई सारे देशों का खिलाड़ियों को खरीदा जा सकता है। लेकिन मैं अगर कहूं कि इनको मिलने वाला रुपया भी Gautam Gambhir की आगे कुछ भी नहीं है, क्योंकि Gautam Gambhir को इससे भी ज्यादा रुपया मिलती है। क्योंकि Gautam Gambhir का जो सैलरी है वो खुलासा हुआ है और जो रिपोर्ट आई है वो हैरान कर देने वाला है। बीसीसीआई से Gautam Gambhir को मिलने वाला रकम आपका होश उड़ा देंगे। Gautam Gambhir फिलहाल Team India की Head Coach है। श्रीलंका पर वो गई हुई है। श्रीलंका उनका पहला विदेशी दौरा है। सवाल यह था कि Head Coach के नाते Gautam Gambhir को बीसीसीआई से कितना रुपया मिल रहा है, और आप इस बात का खुलासा हो चुका है। यह खर्च बहुत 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 ज्यादा है। गौतम की सैलरी अगर आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, क्योंकि यह सैलरी आपकी दिमाग को घुमा देगा, आप चौंक जाएंगे। सवाल यह है कि Gautam Gambhir इतना कीमती क्यों है? क्या कर देंगे वो Team India के लिए? क्या कमाल किया है उन्होंने? विराट, रोहित, बुमराह से ज्यादा कीमती। गंभीर की सैलरी को जानने से पहले आपको जानना चाहिए कि Rohit Sharma और Virat kohli को कितना सैलरी मिलती है। अगर आप नहीं जानते हैं तो हम बता देते हैं कि इंडियन टीम में ए और ए प्लस कैटेगरी का जो खिलाड़ी होते हैं उन्हें सबसे ज्यादा रुपया मिलती है। Virat kohli, Rohit Sharma, जसप्रीत बुमराह और ravindrajadeja वो प्रीमियम खिलाड़ी है जिनको सबसे ज्यादा सैलरी मिलता है। आप बीसीसीआई इन खिलाड़ियों को जो सैलरी देती है वो है 7 करोड़ रुपया, लेकिन जो खिलाड़ी ए में आता है उन्हें 5 करोड़ रुपया मिलती है। फिर बी कैटेगरी की खिलाड़ियों को मिलता है 3 करोड़ रुपये और दोस्तों 1 करोड़ रुपये सी कैटेगरी की खिलाड़ियों को मिलता है। फिलहाल ए प्लस में है ravindrajadeja, Virat kohli, Rohit Sharma और जसप्रीत बुमराह। अगर आप ए लिस्ट की बात करेंगे तो मोहम्मद शमी, के एल राहुल, हार्दिक पांड्या, अश्विन और मोहम्मद सिराज, ये सभी खिलाड़ी ए कैटेगरी की खिलाड़ी है और इन्हें मिलता है पांच करोड़ रुपये। लेकिन दोस्तों Gautam Gambhir का जो सैलरी है ए प्लस खिलाड़ियों को जो मिलता है सेवन करोड़ रुपया, उनसे डबल से भी ज्यादा है। अगर आप Gautam Gambhir की सैलरी के बारे में जानना चाहते हैं तो ए और ए प्लस दोनों को मिलाना पड़ेगा। दोस्तों Gautam Gambhir को 12 करोड़ रुपया मिलते हैं, यानी Gautam Gambhir को उतना सैलरी मिलता है जितना सैलरी Virat kohli और hardikpandya मिलकर लेती है। यानी Gautam Gambhir को उतना सैलरी मिलता है जितना Rohit Sharma और मोहम्मद सिराज मिलकर लेती है, या फिर jaspritbumrah और मोहम्मद शमी दोनों मिलकर जितना सैलरी लेती है उतना सैलरी मिलती है Gautam Gambhir को। दोस्तों Gautam Gambhir को 12 करोड़ रुपए सैलरी मिलेंगे। दोस्तों आपको क्या लगता है Gautam Gambhir को इतना ज्यादा सैलरी देना सही है? आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।